हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे एमपी जीके के मॉक टेस्ट सॉल्व कर रहे हैं। मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित जो आपकी क्वेश्चंस होते हैं उन्हें ऑब्जेक्टिव रूप में हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। तो अभी तक इस तरह के हम लोग छः टेस्ट अभी ख़त्म कर चुके हैं, ये आपका सातवां टेस्ट है। ठीक है, तो याद रखिए, अगर आपने मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान को डिटेल में नहीं पढ़ा है तो हम लोगों ने हमारी तरफ से बहुत अच्छे से मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान को बहुत ही डिटेल के साथ और बहुत ही साधारण शब्दों में समझाया गया है। तो आपकी सत्रह घंटे के करीब क्लास है, सुपर फास्ट रिवीजन के नाम से प्लेलिस्ट सूची है, उसमें डली हुई है, सत्रह घंटे की है। ठीक है, इतने में आपका मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान कवर हो जाएगा, इससे बाहर आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं जाएगा, इतना क्लियर है। ठीक है, तो चलिए हम लोग पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्न कथनों पर विचार करना है। क्या करना है? विचार करना है और सही कथन इनमें से चुनना है हमें। बालाघाट व सिवनी जिलों में तालाबों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई होती है, बिल्कुल सही है। मध्य प्रदेश में कुओं व नलकूपों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई होती है, ये भी आपका सही है। डिंडोरी जिला न्यूनतम सिंचाई वाला जिला है, ये भी आपका सही है। तो क्वेश्चन नंबर एक में आपके तीनों कथन सही है, तो क्या होगा? डी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है दूसरा, प्रदेश की पहली अंतरघाटी परियोजना है। प्रदेश की पहली अंतरघाटी परियोजना है चोरल नदी परियोजना। ए ऑप्शन सही है। क्या है? ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा तीसरा, निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है पूछ रहा है। बाघ परियोजना मध्य प्रदेश महाराष्ट्र सही है। काली सागर परियोजना मध्य प्रदेश महाराष्ट्र सही है। ईयू परियोजना मध्य प्रदेश उड़ीसा सही है। सरदार सरोवर परियोजना मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश, ये आपका गलत हो। क्वेश्चन नंबर तीन में क्या होगा? डी, डी सम्मिलित नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर तीस का, तीन का डी होगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। कैन बेतवा नदी लिंक परियोजना मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान से होकर गुजरती है? पन्ना। कैन बेतवा नदी लिंक परियोजना मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान से गुजरती है? तो ये पन्ना से गुजरती है। ठीक है, ए ऑप्शन सही है आपका। क्वेश्चन है पाँच, निम्न को सम्मिलित करना है, सूची एक और सूची दो।
सुक्ता परियोजना, इसमें होगा खंडवा, थावर परियोजना मंडला, बारना परियोजना रायसेन और चोरल नदी परियोजना इंदौर। तो क्या होगा? B option. क्वेश्चन नंबर पाँच में आपका बी होगा। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर छठ छठवें की तरफ। निम्न कथनों पर विचार करना है। शुद्ध सिंचित शुद्ध सिंचित क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में मध्य प्रदेश का सातवां स्थान है, सही है। 1905 में ग्वालियर राज्य के तत्कालीन महाराजा ने राज्य में सिंचाई विभाग की स्थापना की थी, ये भी आपका सही है। निम्नलिखित कथनों में से असत्य नहीं है, तो दोनों असत्य नहीं है, सत्य है, तो इसमें क्या होगा? सी, क्वेश्चन नंबर सी। याद रखिए, अगर इस तरह के आपके कोई क्वेश्चंस आते हैं तो उन्हें एक बार अच्छे से पढ़ लिया करिएगा इस पॉइंट को, क्योंकि आते हुए क्वेश्चन भी गलत हो जाते हैं इस पॉइंट को ना पढ़ने की वजह से। ठीक है, चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। निम्न परियोजनाओं व संबंधित स्थल में असंबद्ध है। सरदार संजय सरोवर बालाघाट, बाणसागर देवलोद, सम्राट अशोक सागर विदिशा, राजीव सागर होशंगाबाद। ये आपका गलत है। क्वेश्चन नंबर सात में आपका डी ऑप्शन है। क्या है? डी ऑप्शन गलत है। क्वेश्चन है आठ, निम्न में से सर्वाधिक सिंचाई वाला वाली परियोजना है। निम्नलिखित में से या निम्न में से सर्वाधिक सिंचाई क्षमता वाली परियोजना है कौन सी है इसमें? बरगी विपवर्तन परियोजना। आठ में आपका बी है। क्वेश्चन है हमारा नौ, निम्न परियोजना बस संबंधित जिले में असंबद्ध है, यानी कि सम्मिलित सम्मिलित नहीं है। ऊपरी नर्मदा डिंडोरी सही है, निम्न गोई बड़वानी सही है, हालोन हरदा नहीं है, और पुनासा खंडवा सही है। तो क्वेश्चन नंबर नौ में क्या होगा आपका? सी गलत होगा, सी होगा। ठीक है, क्वेश्चन है हमारा दस, सुंगलू समिति का संबंध है नर्मदा सागर से, गलत है। इंदिरा सागर ये भी गलत है। महेश्वर परियोजना ये भी गलत है। इसमें आखिर क्या होगा? सरदार सरोवर से। दस में क्या होगा? सी। ये कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। सुंगलू समिति का संबंध किससे? सरदार सरोवर से। क्वेश्चन है हमारा ग्यारह, प्रदेश में नौवहन परियोजना किस नदी पर प्रस्तावित है? नर्मदा पर। ग्यारह में आपका ए, ग्यारह में क्या होगा? ए। क्वेश्चन है बारह, नर्मदा घाटी परियोजना के अंतर्गत प्रदेश में कितनी सिंचाई क्षमता विकसित की जा सक-, सकेगी? तो ये है आपकी सत्ताईस दशमलव पचपन लाख हेक्टेयर। क्वेश्चन नंबर बारह में आपका ए होगा। क्वेश्चन है हमारा तेरह, सरदार सरोवर परियोजना से प्रभावित पुरातात्विक स्मारकों को कहाँ संग्रहित किया गया है? कसराबाद संग्रहालय खरगोन में। इसमें क्या होगा? बी ऑप्शन तेरह में। क्वेश्चन हमारा चौदह, राज्य में सिंचाई का प्रमुख साधन कौन सा है? मध्य प्रदेश राज्य में सिंचाई का प्रमुख साधन कौन सा है? कुएं और नलकूप। क्वेश्चन नंबर चौदह में आपका ए ऑप्शन सही होगा। पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार की संयुक्त परियोजना है? निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार की संयुक्त परियोजना है? तो ये आपकी रानी लक्ष्मीबाई परियोजना। पंद्रह में आपका बी है, क्या है? बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है सोलह, पलकमती सिंचाई तालाब भोपाल में कब बनाया गया? तो ये आपका 1933 में, सन 1933 में, यानी कि सोलह में आपका ए होगा। सत्रह, चंबल घाटी योजना को कितने चरणों में आरंभ किया गया?
तीन। सत्रह में क्या होगा? B option. क्वेश्चन है हमारा अठारह, मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम नहर का निर्माण किस जिले में किया गया था? तो ये था आपका बालाघाट। अठारह में आपका ए ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है हमारा उन्नीस, पगारा बांध किस जिले में बनाया गया? ग्वालियर में। ए ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है बीस, चंबल घाटी परियोजना की शुरुआत कब की गई थी? तो ये की गई थी वर्ष उन्नीस सौ तिरपन चौवन में। क्वेश्चन नंबर बीस में भी आपका ए ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है हमारा इक्कीस, मध्य प्रदेश में किस जिले में गांधी सागर बांध बनाया गया है? तो ये बनाया गया है आपका मंदसौर में। इक्कीस में क्या होगा? सी। फिर है आपका बाईस, मध्य प्रदेश में तालाबों में सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? मध्य प्रदेश में तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? तो ये होती है आपकी बालाघाट में। कहाँ? बालाघाट में। क्वेश्चन है आपका तेईस, तवा योजना का निर्माण किस जिले में किया गया? तो ये आपका होशंगाबाद। तेईस में क्या होगा? ए, होशंगाबाद। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की तरफ। हलाली नहर किस नदी से निकाली गई है? हलाली नहर किस नदी से निकाली गई है? ये आपकी निकाली गई है बेतवा से, यानी कि सी ऑप्शन सही होगा चौबीस में। फिर है हमारा पच्चीस क्वेश्चन, काली सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? काली सागर परियोजना किस नदी पर स्थित है? यह है आपकी बाघ नदी पर। पच्चीस में आपका डी है। क्वेश्चन है हमारा छब्बीस, ओंकारेश्वर परियोजना से निम्नलिखित में से किस जिले को लाभ नहीं मिलता है? तो श्योपुर को नहीं मिलता है, धार, खंडवा, झाबुआ को मिलता है। छब्बीस में क्या होगा आपका? ए ऑप्शन, ठीक है। सत्ताईस, महेश्वर परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? महेश्वर परियोजना आपकी नर्मदा नदी पर बनाई गई है। क्वेश्चन है अट्ठाईस, राजघाट बांध किस नदी पर बनाया गया है? यह है आपका बेतवा पर। राजघाट बांध आपका बेतवा नदी पर है। बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा उनतीस, निम्न में से कौन सी परियोजना मध्य प्रदेश महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है? निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना मध्य प्रदेश महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है? तो यह आपकी पेंच परियोजना। सी ऑप्शन सही है उनतीस में। क्वेश्चन है हमारा तीस, जोवट परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? तो याद रखना ये आपकी हथनी नदी पर बनाई गई है। तीस में क्या होगा? A option. क्वेश्चन है हमारा इकतीस, निम्न में से कौन सी मध्य प्रदेश व राजस्थान की संयुक्त परियोजना नहीं है? पूछा है, क्या पूछ रहा है? नहीं है। जवाहर सागर परियोजना बिल्कुल है। कोसी निब्रा परियोजना ये नहीं है। कोटा परियोजना ये सही है। राणा प्रताप सागर परियोजना ये भी सही है। लेकिन इसमें क्या पूछा है कि कौन सी परियोजना मध्य प्रदेश व राजस्थान की संयुक्त परियोजना नहीं है? तो इसमें होगा आपका कोसी निब्रा परियोजना, यानी कि बी ऑप्शन सही होगा इकतीस में। बत्तीस, क्या है बत्तीस? मध्य प्रदेश की पहली नदी घाटी परियोजना कौन सी है? मध्य प्रदेश की पहली नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो यह आपकी चंबल घाटी परियोजना। बत्तीस में आपका सी होगा। क्वेश्चन है तैंतीस, बावनथड़ी परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो ये आपकी महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश की। तैंतीस में आपका बी होगा। चौंतीस, बाणसागर परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? तो ये आपकी सोन नदी पर स्थित है। चौंतीस में आपका सी होगा।
पैंतीस, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है हमें। ये परियोजनाएं हैं और सूची दो में नदी है। हलाली परियोजना ये आपकी हलाली नदी पर है। माता टीला परियोजना ये आपकी बेतवा नदी पर है। जोबट परियोजना ये आपकी हथनी नदी पर है। और थावर परियोजना ये आपकी है थावर नदी पर। तो इसमें होगा आपका सी, क्या होगा? सी ऑप्शन सही होगा। चलते हैं छत्तीस, असत्य कथन छांटना है हमें, असत्य कथन इनमें से छांटना है। मध्य प्रदेश में सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन कुएं एवं नलकूप है, ये आपका सत्य है। राज्य में भूमिगत जल का सर्वाधिक विकास रतलाम जिले में हुआ है, ये भी आपका सही है। कुओं द्वारा पश्चिमी मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सिंचाई होती है, ये भी आपका सही है। राज्य में पवन चक्की से सर्वाधिक सिंचाई खरगोन में होती है, ये आपका गलत है। तो इसमें क्या होगा? डी। छत्तीस में क्या होगा गलत? डी, डी असत्य है। क्वेश्चन है हमारा सैंतीस, निम्न में से कौन सी मध्य प्रदेश व उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है? तो याद रखिए उर्मिल परियोजना आपकी मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। सैंतीस में क्या होगा? डी। अड़तीस, निम्नलिखित बांधों में से कौन सा बांध नर्मदा नदी पर नहीं है? क्या पूछ रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा बांध नर्मदा नदी पर नहीं है? बरगी है, ओंकारेश्वर है, इंदिरा सागर है, लेकिन बाण सागर नहीं है। अड़तीस में आपका डी होगा। फिर है हमारा क्वेश्चन उनतालीस, उनतालीस, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। राज्य में अधिक सिंचाई वाले क्षेत्र मुख्यतः चंबल संभाग तथा नर्मदापुरम संभाग में आते हैं, सही है। राज्य में अधिक सिंचाई चंबल बेसिन, मध्य नर्मदा घाटी, बुंदेलखंड उच्च भूमि, मालवा पठार, बैनगंगा घाटी क्षेत्र में की जाती है। ये भी सत्य कथन है आपका। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो दोनों कथन आपके सही है। इसलिए बोलता हूँ कि इस पॉइंट को हर बार अच्छे से पढ़ लिया करिएगा कभी भी। वैसे तो इस तरह के सवाल आपके क्वेश्चंस ias सिविल परीक्षा में पूछे जाते हैं प्रीलिम्स में, लेकिन अगर पूछता है एमपी में भी कहीं भी तो इस पॉइंट को अच्छे से पढ़ लिया करिएगा। अब देखिए इसी क्वेश्चन को देख लीजिए, दोनों कथन सही हैं इसमें, लेकिन अगर यहाँ पूछ लेता कि कौन सा कथन सही नहीं है इनमें, तो दोनों कथन आपके सही थे, तो इसमें क्या हो जाता? डी हो जाता।
चलते हैं चालीस की तरफ। क्या है क्वेश्चन? मध्य प्रदेश की किस परियोजना को संजय सरोवर परियोजना भी कहा जाता है? अपर वैनगंगा को। मध्य प्रदेश की किस परियोजना को संजय सरोवर परियोजना भी कहा जाता है? अपर वैनगंगा को। डी ऑप्शन सही है चालीस में। तो चलिए, ये था आपका सातवां टेस्ट। अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे आठवें टेस्ट के बारे में, ठीक है। याद रखिए, पहले आप लोग एमपी के जो भी चैप्टर हैं आपके, एमपी जी के है या मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान है, उसे डिटेल में पढ़ लीजिए। उसके बाद मॉक टेस्ट लगाएंगे तो हमें इससे पता चलता है कि हमारी तैयारी किस लेवल पर पहुंच चुकी है। तो मेरी सलाह यही है कि उसे देख लीजिए, उसके बाद आप लोग मॉक टेस्ट लगाइए।